दोस्तों, IND ACADEMY में आप लोगों का स्वागत है। आज इस वीडियो के माध्यम से प्रमुख खेल और खेलों से संबंधित जो तथ्य हैं उसके भाग छः को कवर कराया जाएगा। इसके पहले भाग पाँच को कवर करा दिया गया है। पांचों भागों को आप प्लेलिस्ट से, चैनल की प्लेलिस्ट से जाके देख सकते हैं और चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पिछले वीडियो में भाग पाँच में हमने ओलंपिक खेल और कॉमनवेल्थ खेलों को कवर करा दिया था। इस वीडियो के माध्यम से एशियाई खेल और पुरस्कार और पुस्तकें कवर कराते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। सबसे पहले बात करते हैं एशियाई खेलों की। इनकी शुरुआत की अगर बात करें, जैसे हमने आपको बताया था कि ओलंपिक की शुरुआत अठारह सौ छियानवे में हुई थी, समर ओलंपिक की, वहीं विंटर ओलंपिक की 28 साल बाद 1924 में हुई थी, है ना। अगर हम बात करें राष्ट्रमंडल खेलों की, तो भी हमने आपको बताया कि कब शुरुआत हुई थी, 1930 में हुई थी, लेकिन भारत ने 1934 में भाग लिया था, इसमें भारत ने 1920 में भाग लिया था, ठीक है। और तीन हमने डेट और बताई थी, 1920, 1928 और 1968। ये तीन डेटें हमने आपको ओलंपिक से रिलेटेड बताई थी। इसमें ध्वज की बात की गई थी, इसमें मशाल की बात की गई थी, इसमें मैस्कॉट की बात की गई थी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। तो ये था पिछले वीडियो का फैक्ट, हमने आपको एक बार और रिवीजन करा दिया है जो भी ऊपर ऊपर था। बात करते हैं एशियाई खेलों की। इसकी शुरुआत की अगर हम बात करें तो शुरुआत 4 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन न्यू दिल्ली से की गई थी। प्रतीक चिन्ह चमकता हुआ सूरज, उद्देश्य हमेशा आगे की ओर। होस्ट बाई भारत दो बार, भारत ने, भारत की अगर बात करें तो भारत ने दो बार, एक तो सबसे पहले किया था और आफ्टर दैट उन्नीस सौ बयासी में किया था। इसके बाद बात करते हैं थाईलैंड की। थाईलैंड ने चार बार, उन्नीस सौ छियासठ में, उन्नीस सौ सत्तर में, उन्नीस सौ अठहत्तर में, उन्नीस सौ अंठानवे में। चीन ने तीन बार इसको होस्ट किया है, उन्नीस सौ नब्बे में, दो हज़ार दस में और दो हज़ार बाईस में करेगा। ये जरूर याद रखना हमने क्यों शामिल किया। दो बार कर चुका है जापान, दो बार कर चुका है, लेकिन तीसरी बार करेंगे ये, ठीक है। तो चीन करेगा 2022 में और जापान करेगा 2026 में। ये दोनों आपको याद रखने हैं। इंडोनेशिया ने दो बार कर दिया है। 2018 का जो हुआ था वो इंडोनेशिया में आयोजित हुआ था, तो उन्नीस सौ बासठ में इससे पहले इंडोनेशिया ने आयोजित किया था। तो ये क्वेश्चन यहाँ पे बन सकता है कि 2018 के पहले इंडोनेशिया ने, जैसे ओलंपिक का क्वेश्चन पूछा गया तो भैया इसका भी पूछ सकते हैं। तो दो हज़ार अब अठारह से पहले इंडोनेशिया ने कब आयोजित किया था? उन्नीस सौ बासठ में। आगे बात करते हैं जो सत्रह सेवनटीन्थ एशियन खेल कहाँ हुए थे? 2014 में इंचियोन में, दक्षिण कोरिया में हुए थे। एटीन्थ की बात करें तो 2018 में ये आयोजित हुए थे। जकार्ता प्लेमबैंक एक साथ हुए थे दोनों जगह, पहली बार ऐसा हुआ। 2022 हमने जैसा आपको बताया था चीन में हांगचाऊ में होंगे और 2020 के नगोया जापान में, सॉरी 2026 के ट्वेंटियथ होंगे ये।
आगे बात करते हैं एटीन्थ एशियन गेम की जो सबसे इंपॉर्टेंट है। तारीख की बात करें कब से कब तक ये आयोजित हुए थे, तो ये 18 अगस्त से लेकर 2 सितंबर के मध्य आयोजित हुए थे। मोटो हमने बताया कहाँ पे आयोजित हुए थे आपको, ठीक है, जकार्ता और पालेमबांग एक साथ हुए थे। मोटो अगर एनर्जी ऑफ एशिया, ये देखिए। मैस्कॉट की अगर हम बात करें तो तीन मैस्कॉट रखे हुए थे, भिन्न भिन्न, अतुंग, काका, ठीक है। तो एनर्जी ऑफ एशिया इसका मोटो था। और जबकि राष्ट्रमंडल खेलों का आपको शेयर द ड्रीम्स हमने मोटो बताया था, इसका मोटो था एनर्जी ऑफ एशिया। मैस्कॉट की बात करें तो भिन्न भिन्न, अतुंग और काका। आगे बात करते हैं भारतीय दल की अगुवाई यहाँ पे किसने की थी, नीरज चोपड़ा ने, ध्वजवाहक रहे थे। वहीं रानी रामपाल जो हॉकी की अपनी कैप्टन, महिला हॉकी की कैप्टन थी, ध्वजवाहक रही थी समापन पे। पदक तालिका की अगर हम बात करें तो सबसे ऊपर था चीन दो सौ नवासी पदकों के साथ, वहीं जापान दूसरे नंबर पर, भारत का स्थान यहाँ पे एट्थ था, और जबकि राष्ट्रमंडल खेलों में तीसरा था और चौथा कनाडा का था, ठीक है। तो यहाँ पे पदक 69 पदक भारत ने जीते हैं, इसमें 15 स्वर्ण, गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज, ठीक है, 69 पदक भारत ने जीते हैं। अब अगले टॉपिक पे, ये तो अपना एशियाई खेलों के बारे में हमने आपको फैक्ट बता दिया। अब अगले टॉपिक पे चलते हैं, क्योंकि सभी खेल हमने लगभग कंप्लीट करा दिए हैं, जो ओलंपिक थे, राष्ट्रमंडल थे, एशिया खेल थे, और अपने जो भी इम्पोर्टेंट खेल फैक्चुअल भी हमने आपको कवर कराए हैं। अब बात करते हैं कुछ पुरस्कारों की जो भारत सरकार द्वारा दिए जाते हैं। सबसे पहले पुरस्कार की अगर बात करते हैं तो अर्जुन पुरस्कार है, इसकी शुरुआत उन्नीस सौ इकसठ में की गई थी। इसके तहत पाँच लाख रुपए राशि 2009 से दी जा रही है। ये प्रतिवर्ष श्रेष्ठ खिलाड़ियों को दिया जाता है और लगभग 19 खिलाड़ियों को ही प्रतिवर्ष दिया जाता है, इससे ज़्यादा खिलाड़ी इसमें शामिल नहीं किए जाते। दूसरे पुरस्कार की बात करते हैं द्रोणाचार्य पुरस्कार की। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचासी में की गई थी। इसके तहत भी राशि पाँच लाख दी जाती है। उन्नीस सौ पचासी में याद रखना है आपको, ठीक है। प्रथम बार ओ एम नाम्बियार, बालचंद्र भास्कर और ओम प्रकाश भारद्वाज को दी जा रही थी। इसके बाद बात करते हैं राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, जिसकी जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में की गई थी। सबके तहत पाँच लाख राशि दी जाती है, तो सर्वोच्च पुरस्कार राशि से भी कह सकते हैं अपन कि साढ़े सात लाख रुपए इसकी राशि रखी गई है। Highest sport honour in India सबसे पहला विश्वनाथ आनंद को दिया गया था। और अभी आपको पता ही है, इस वीडियो के पहले भी मैंने एक वीडियो कवर कराया था जिसमें कर, अगस्त करंट अफेयर में मैंने इस पार्ट को कवर किया हुआ है। तो अगर वहाँ भी मैंने एक पुरस्कारों को कवर किया हुआ है जो भी अभी 2019 में कवर दिए गए हैं, तो मैंने यहाँ अलग से कवर नहीं किया, आप वहाँ से एक बार देख सकते हैं। <clears throat> ध्यानचंद पुरस्कार की अगर हम बात करें तो उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे से इसकी शुरुआत की गई थी। इसके तहत राशि गलत लिखी हुई है, पाँच लाख रुपए है। विशेष लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड है ये।
आगे बात करते हैं, जैसा हमने आपको जब हॉकी पढ़ाया तो ध्यानचंद का पुरस्कार 2002 में शुरुआत हुई थी। प्रमुख पुस्तकों की बात करते हैं। सुनील गावस्कर की जो पुस्तक है सनी डेज, ओन स्टोरी है, इनकी खुद की स्टोरी है ये। आइडियल्स, इनकी तीन किताबें हैं, चार। Idols, one day wonders, straight drive, ठीक है। सनी डेज और वन डे वंडर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, और आइडल्स। कपिल देव की बात करते हैं तो कपिल देव की तीन किताबें बहुत इंपॉर्टेंट है, cricket my style, straight from the heart, the world of. The world of इनकी आत्मकथा है। जिस तरह ओन स्टोरी सनी डेज है सुनील गावस्कर की, उसी तरह द वर्ल्ड ऑफ इनकी खुद की आत्मकथा है। CRICKET माई स्टाइल, CRICKET मेरे तरीके से खेलो, कपिल देव कहते हैं। One day wonders Sunil Gavaskar. PT Usha, golden girl girl के नाम से इनको जाना जाता है, गोल्डन गर्ल। आगे बात करते हैं अजीत वाडेकर की माई CRICKET ईयर्स की, जब मैंने CRICKET किया उन सालों के बारे में ये अपना विवरण देते हैं अजीत वाडेकर। युवराज सिंह कहते हैं the test of my life, मेरी लाइफ का अनुभव लेके देखो, the test of my life. Anil Kumble wide angle, हर तरह कैसे आप जितने भी एंगल से मुझे देखना चाहें देख सकते हैं, अनिल कुंबले ये चीज़ कहते हैं। ये मैं आपको याद करने की मतलब फ्रीली ट्रिक दे रहा हूँ। जैसे सुनील गावस्कर सनी डेज, सुनील जी ने सनी डेज किया, idols, one day wonders, cricket my style, cricket मेरे तरीके से खेलो, स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट, दिल से लगा के खेलो, द वर्ल्ड ऑफ आत्मकथा। गोल्डन गर्ल्स किसको बोलते हैं? पीटी उषा को। माई CRICKET ईयर्स, मेरे CRICKET के साल, अजीत वाडेकर। युवराज सिंह की अगर बात करें तो the test of my life. Anil Kumble कहते हैं wide angle. MC Mary Kom unbreakable, इनको नहीं तोड़ा जा सकता, वाकई में मानना पड़ेगा ये चीज़। अर्जुन अवार्ड 2003 याद है, बताया था नहीं है, एक बार तो रिवीजन जरूर करें। Sachin Tendulkar playing it my way, मेरे तरीके से खेलो। Sania Mirza ace against odds. Maria Sharapova my life so far, ये बहुत इंपॉर्टेंट किताब से। आगे बात करते हैं कुछ उपनामों की। जैसे सुनील गावस्कर की हमने किताब क्या बताया आपको, one day wonders, idols, sunny days. तो सुनील गावस्कर को लिटिल मास्टर के नाम से बुलाया जाता है। Sachin Tendulkar playing it my way, master blaster के नाम से बोलता है, ब्लास्टर नहीं है ये, सॉरी गलती लग गई, ब्लास्टर है। शोएब अख्तर की बात करें तो ये तो एक्सप्रेस है भाई, गाड़ी है तो रावलपिंडी एक्सप्रेस है। कपिल देव हरियाणा हरिकेन के नाम से इन्हें जाना जाता है, हरियाणा हरिकेन। मेजर राज्यवर्धन जो शूटिंग के खिलाड़ी हैं भैया बहुत बड़े, और मंत्री भी रहे चिली। लिएंडर पेस और महेश भूपति को इंडियन एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है, ये जरूर याद रखना आप। उड़न परी तो पीटी उषा, और ये करोड़पति का क्वेश्चन था ढिंग एक्सप्रेस, हिमा दास को जाना जाता है क्योंकि ढिंग गांव की रहने वाली हैं और ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है। मिल्खा सिंह फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता है इनको। मैरी कॉम सुपर मॉम के नाम से जाना जाता है। अनब्रेकेबल सौरभ गांगुली बंगाल टाइगर्स के नाम से जाना जाता है।
तो दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो और इस वीडियो के माध्यम से ये लास्ट पार्ट था CRICKET सीरीज़ का। इस पूरे छः पार्ट के तहत पूरे CRICKET को कवर कराने की कोशिश की गई है और इसके बाद एक वीडियो आएगा जिसके तहत दो हज़ार अठारह तक जो भी मध्य प्रदेश के क्वेश्चन, मतलब कि CRICKET के क्वेश्चन, जो भी मध्य प्रदेश में खेल के क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको कवर किया जाएगा। उसके तहत कुछ और क्वेश्चनों को सम्मिलित किया जाएगा जो भी इंपॉर्टेंट है। तो वो एक वीडियो, दो वीडियो के माध्यम से कवर कराया जाएगा, लेकिन फैक्चुअल जो भी था वो छः पार्ट के माध्यम से पूरा SPORTS कवर कराया गया है। तो अगर आपने ये SPORTS को सही से एक बार पढ़ा होगा और जिन लोगों ने पढ़ा है उन्हें इस चीज़ का बेनिफिट समझ में आएगा और जिन लोग पढ़ेंगे उन्हें भी इस चीज़ का बेनिफिट समझ में आएगा। एक बार मैं कहूँगा कि आप छः वीडियो, जो भी मेरे छः भाग हैं, इनको आप रेगुलरली देख लें एक बार। निश्चित तौर पे इसके बाहर कुछ नहीं जाने वाला है और ये आपको कहीं ना कहीं पेपर में बहुत बेनिफिट देने वाला है। IND ACADEMY विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी हिंदी माध्यम में करा रही है। दोस्तों, IND ACADEMY के WhatsApp group, टेलीग्राम ग्रुप, Insta group और फेसबुक ग्रुप से जुड़ने के लिए नीचे दी गई लिंकों पर आप जुड़ सकते हैं, क्लिक करके जुड़ सकते हैं। Thank you for watching, have a good day.